तो फ्रेंड्स अगर आपका एक नॉर्मल फ़ोन है, अपने फ़ोन को आप स्टाइलिश में कन्वर्ट करना चाहते हो, कहने का मतलब ये हुआ कि अपने फ़ोन को आप ब्यूटीफुल या फिर स्मार्ट बनाना चाहते हो तो यार आज मैं आपको एक दो नहीं बल्कि पांच लॉन्चर एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, जिसकी वजह से आप अपने फ़ोन को भाई कस्टमाइज कर सकते हो। और कहने का मतलब ये हुआ आप ब्यूटीफुल या स्मार्ट बना सकते हो, एक अलग लेवल पर लेके जा सकते हो अपने नॉर्मल फ़ोन को। तो यार पाँच लॉन्चर एप्लीकेशन बताऊंगा और पाँचों लॉन्चर एप्लीकेशन आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो वीडियो पूरा देखना और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो, क्योंकि यार हम आपके लिए ऐसी वीडियोज लाते रहते हैं। चलो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, वहीं पर आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ पांचों एप्लीकेशन के बारे में।
तो फ्रेंड्स चलो उन पांचों लॉन्चर एप्लीकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो यार पहले नंबर पर जो एप्लीकेशन आता है उसका नाम है नियागारा लॉन्चर। सच में कह रहा हूँ भाई यही नाम है। देखो एप्लीकेशन मैं ओपन कर लेता हूँ, बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन है। ओपन करने के बाद देखो क्या क्या, क्या इंटरफेस आएगा, कैसे मतलब इसको यूज करना है, सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखो, आपको एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर आपको जिस एप्लीकेशन को यूज करना है होम स्क्रीन पर, उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लो। सिलेक्ट करने के बाद आपको सही पे क्लिक करना है। अब सही पर जैसे क्लिक करोगे देखो आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पर यहाँ पर अप्लाई हो गया है। अब यहाँ पर सबसे खास बात यह है कि भाई ये जो मैं साइड में जो कर रहा हूँ ना भाई, ये वाला बहुत ज़्यादा बेटर लगता है। अगर आप इस, एक बार इसको डाउनलोड करके यूज करोगे और अपने दोस्तों के पास इसको यूज करोगे तो भाई कहोगे भाई क्या मस्त फीचर्स इसमें देखने को मिलता है। क्योंकि देखो नॉर्मल फ़ोन में ये सभी फीचर्स देखने को नहीं मिलते हैं, एप्लीकेशन पर ये सभी फीचर्स देखने को मिलते हैं। तो ये वाला एप्लीकेशन इस वजह से बहुत ज़्यादा बेस्ट हो जाता है। अब यार देखो अगर मैं होम मतलब होम बटन पर जैसे ही टच करूंगा देखो ये लॉन्चर हट गया। तो मैं इसको लास्ट वीडियो में बता दूंगा कैसे इसको परमानेंट अगर आप यूज करना चाहोगे ये बिल्कुल हटे ही ना, तो मैं भी वीडियो में बता दूंगा। तब तक मैं उन अगले एप्लीकेशन के बारे में बात करता हूँ, जो दूसरे नंबर पर एप्लीकेशन है उसका नाम आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स हमारे दूसरे नंबर एप्लीकेशन का नाम है ब्यूटीफुल लॉन्चर theme. ये वाला एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा बेटर है। इसको देखो यार ओपन करने के बाद यहाँ पर देखो ये वाला अगर आप लॉन्चर चाहते हो, यानी देखो अगर आप जब अपने फ़ोन में इसको ओपन कर लोगे तो कुछ ऐसा डायलर पैड हो जाएगा, यानी पासवर्ड वासवर्ड कुछ इस तरह का हो जाएगा। देखो आपका फ़ोन कुछ इस तरह का मतलब theme इसका चेंज होने वाला है। तो आपको अप्लाई theme नाउ पे क्लिक करना है और एक एप्लीकेशन आएगा, उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो। फिर देखो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। देखो आपके फ़ोन में देखो यार मेरा फ़ोन पहले कैसा था, अब देखो कैसा हो गया। यहाँ पर देखो कितना मस्त वाला यहाँ पे मतलब इफेक्ट देखने को मिलता है, जो कि यार ना भाई ऐसा ऑप्शन मतलब किसी भी एप्लीकेशन में नहीं होता जो कि ये एप्लीकेशन दे रहा है। देखो बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको कुछ और चीज़ दिखा देता हूँ ताकि आपको भाई अच्छे सब कुछ समझ में आ जाए। तो देखो मैं साइड मारता हूँ, देखो इधर से करता हूँ, देखो कुछ ऐसा आ रहा है। अगर मैं यहीं पर नीचे चलता हूँ देखो यहाँ पर देखो कुछ ऐसा आ गया। देखो यहाँ पर देखो कितना मस्त लग रहा है ना। देखो इतना कस्टमाइजेशन किसी एप्लीकेशन में नहीं मिलता। तो अगर आप भी इसको यूज करना चाहो तो यूज कर सकते हो। हर एक एप्लीकेशन का भाई यहाँ पर फॉन्ट चेंज हो जाएगा, उसके बाद उसका डिजाइन चेंज हो जाएगा, अगल बगल बॉक्स में आपका एप्लीकेशन मतलब कि बंद हो जाएगा। कुछ इस तरह का यहाँ पे देखने में लगता है बहुत ज़्यादा बेटर एप्लीकेशन है, इसको भी यूज करना चाहो तो यूज कर सकते हो। चलो यार अगले एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट एप्लीकेशन का नाम है यूनिक लॉन्चर। ये वाला लॉन्चर बहुत ज़्यादा बेटर है। मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ, तब आप तब आप यकीन करना। आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। और देखो यार यहाँ पे कितना अच्छा लुक आपको देखने को मिल रहा है। मैं ब्राइटनेस को थोड़ा बढ़ा देता हूँ। यहाँ पर आप देखो कितना ज़्यादा बेटर यहाँ पर देखने में लग रहा है।
अब यहाँ पर देखो आपके सारे एप्लीकेशन यहाँ पर शो हो जाते हैं, जिनको आप ऐड करना चाहो ऐड कर सकते हो। यहाँ पर आपका म्यूजिक शो होता है, यहाँ पर देखो आपका म्यूजिक शो होता है और यहाँ पर आपका देखो सारा एप्लीकेशन शो होता है, यहाँ पर भी एप्लीकेशन शो होता है और यहाँ पे टाइमिंग सेट मतलब टाइमिंग शो होता है। अगर यहाँ पर इस एप्लीकेशन में आप कुछ कस्टमाइज करना चाहो तो आप देखो यहाँ पर ऊपर ऊपर यहाँ पर देखो जो सेटिंग का ऑप्शन है ना, सेटिंग पे क्लिक करना पड़ेगा। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप कलर चेंज करना चाहो तो यार देखो कलर आप चेंज कर सकते हो, देखो इसका कलर चेंज हो गया। और यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक करके यहाँ पर अगर अपना वॉलपेपर लगाना चाहो तो अपना वॉलपेपर या फिर यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा वॉलपेपर देखने को मिलता है, जो वॉलपेपर आप लगाना चाहो वॉलपेपर आप यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ पे आइकन पैक पे अगर आप सिस्टम एंड्रॉयड कर देते हो तो यहाँ पर क्या होगा ना, देखो एप्लीकेशन यहाँ पर देखो पहले एप्लीकेशन शो नहीं हो रहा था, लेकिन अब एप्लीकेशन का यहाँ पे लोगो दिखने लगा है। अब फिर सेटिंग पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर फॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हो, यहाँ पे नोटिफिकेशन, किसी एप्लीकेशन को लॉक कर सकते हो, यानी बहुत ज़्यादा फीचर दिया है। एक बार इसको डाउनलोड करके यूज करो, फिर आप कहोगे भाई सच में ना बहुत ज़्यादा बेटर एप्लीकेशन है। यहाँ पर देखो ये वाला भी फीचर आपको देखने को मिल जाता है, कुछ ऐसे यहाँ पर दिखने वाले। तो अगर आप डाउनलोड करना चाहो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो यार अगले एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। देखो यार इसको भी अगर मैं होम बटन पर टच करूंगा देखो कट जाएगा। तो सब कुछ का सॉल्यूशन बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखो। तो फ्रेंड्स हमारे अगले एप्लीकेशन का नाम है बिफोर लॉन्चर। ये वाला एप्लीकेशन भी बहुत ज़्यादा बेटर होने वाला है। देखो यार जितने भी एप्लीकेशन मैं पिक किया हूँ इस वीडियो में ना सभी बेटर ही होने वाले हैं, क्योंकि यार अच्छे एप्लीकेशन रहेंगे तभी आपको पसंद आने वाले हैं। गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर दो। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ पर आप जिस एप्लीकेशन को देखो ओपन करना चाहो यहाँ पे यहीं से आप ओपन कर सकते हो। यहाँ पर आपको सेट पे क्लिक करना है। अब यार सेट पर जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको देखो आ, मतलब कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अगर आपके फ़ोन में आ रहा है तो ठीक है, लेकिन किसी किसी फ़ोन में ये वाला ऑप्शन नहीं आता जो नीचे आपको दिख रहा है, ये वाला ऑप्शन किसी सभी सभी फ़ोन में नहीं आता। तो आपको देखो यहाँ पर मैं सिस्टम बिफोर लॉन्चर पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर देखो अगर मैं यहीं से किसी एप्लीकेशन को ओपन करना चाहूँ तो ओपन कर सकता हूँ, और साइड करोगे तो यहाँ पर आपके सारे एप्लीकेशन हो जाएंगे। जैसे नॉर्मल फ़ोन में क्या होता है, देखो यार नॉर्मल फ़ोन में क्या होता है, कुछ इस तरह के यहाँ पर एप्लीकेशन देखने को मिलते हैं। कोई कोई मतलब फ़ोन में तो इससे भी घटिया वाला फीचर दिया रहता है। तो इस इस वाले एप्लीकेशन को यूज करो, यहाँ पर कुछ ऐसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यार मैंने इस एप्लीकेशन को इसीलिए पिक किया, अगर आप यूज करना चाहो तो यूज कर सकते हो। चलो यार अगले एप्लीकेशन के बारे में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे अगले एप्लीकेशन का नाम है सर्कल स्लाइड बार। ये वाला एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यार देखो आप अपने फ़ोन को मतलब अपने फ़ोन के सभी एप्लीकेशन को कस्टमाइज कर सकते हो। देखो जैसे मैं ओपन करके आपको दिखाई देता हूँ तब आप यकीन करना। देखो एप्लीकेशन कहाँ गया यार, देखो ये रहा। इस एप्लीकेशन को मैं ओपन करता हूँ, यहाँ पर आपको देखो एरो पे क्लिक करके आपको परमिशन देना है और यहाँ पर देखो आपको बीच में टी, यहाँ पे देखो यहाँ पे जो दिख रहा है ना यहाँ पे सही का मार्क लग जाएगा। फिर आपको ऐसे यहाँ पे टिक करना है। अब टिक करने के बाद आपको देखो कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखो यहाँ पर जो साइड में आपको दिख रहा है, देखो देखो यार सारा एप्लीकेशन यहाँ पर हो गया। अभी आपको इसमें कुछ कस्टमाइज करना चाहो तो कर सकते हो। देखो टिकट ऑप्शन अगर आप इसको लेफ्ट राइट रखना चाहो तो वो कर सकते हो। अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहो तो कलर भी चेंज कर सकते हो। वो सारा फीचर यहाँ पे देखो साइड में इसका कलर चेंज हो गया ना, एक साइड में देखो यहाँ पर राइट साइड में देखो यहाँ पर कलर चेंज हो गया है। तो अगर आप इसको मतलब ट्रांसपेरेंस रखना चाहो तो वो आप कर सकते हो, यानी दिखे ना, स्क्रीन पर ना दिखे लेकिन काम करे। और आपको बैक आना है, यहाँ पर देखो थोड़ा सा एड आ जाता है, तो यार एड को इग्नोर करना पड़ेगा क्योंकि आप फ्री का एप्लीकेशन में एड आता है। तो यहाँ पर देखो नीचे बहुत सारा सेटिंग आपको मिलता है, सभी सेटिंग बताऊंगा तो यार वीडियो लंबी हो जाएगी। अब यहाँ पर मैं बैक आ जाता हूँ और यहाँ पर देखो बैक आने के बाद मैं यहाँ पर देखो स्लाइड से स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ पर देखो सारा, सारा एप्लीकेशन यहाँ पर देखो शो हो गया। अब यहीं से आप किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो, यानी एक सर्कल में यहाँ पे भाई गोले आकार में ये घूमता रहता है, जैसे कि भाई पृथ्वी घूम रहा है उस तरह से भाई यहाँ पे आप घुमाते रहो और मजे लेते रहो और एप्लीकेशन को यूज करते रहो। यहीं से एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हो। अब मैं होम बटन पर जैसे टच करूँगा ये कट जाएगा। अब बात करते हैं कि इन सभी एप्लीकेशन को परमानेंट कैसे यूज करेंगे। जैसे मुझे परमानेंट यूज करना है तो कैसे यूज करेंगे, क्योंकि होम बटन पर जैसे टच कर रहे हैं सारे एप्लीकेशन भाई कट हो जा रहे हैं। देखो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन करना है और आपको जो सर्च वाला ऑप्शन मिलता है, अगर सर्च का ऑप्शन नहीं है आपके सेटिंग में तो आप डिफ़ॉल्ट ऐप के नाम पर एक सेटिंग रहता है डिफ़ॉल्ट ऐप, तो मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ऐप सर्च कर लेता हूँ। देखो default app, default app setting open करता हूँ और यहाँ पर आपका जो जिस एप्लीकेशन को आप यूज करना चाहो, देखो यहाँ पे होम ऐप है ना, देखो होम ऐप, होम ऐप पर आपको टच करना पड़ेगा और यहाँ पर आपके फ़ोन में जितना भी लॉन्चर होगा, देखो यार मैंने पांच launcher application को डाउनलोड किया है, पांच एप्लीकेशन आपको बताया तो वो पांचों लॉन्चर यहाँ पर है। तो आप जिस लॉन्चर को यूज करना चाहो उस लॉन्चर को टिक कर दो। जैसे देखो मैं इस वाले लॉन्चर को टिक कर दिया तो मेरे फ़ोन में देखो ये वाला परमानेंट अप्लाई हो गया। अब मैं होम बटन पे देखो, आप नीचे देखो मैं होम बटन पे कितना भी टच करूंगा ये कटेगा ही नहीं, यानी परमानेंट अप्लाई हो गया। अब इसको अगर आप डीएक्टिवेट करना चाहो तो फिर सेटिंग ओपन करो, डिफॉल्ट में जाओ और वहाँ पर Android सिस्टम कर दो तो ये हट जाएगा, परमानेंट हट जाएगा। तो इस तरह से आप इन सभी एप्लीकेशन का यूज कर, कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ यार सभी एप्लीकेशन आपको अच्छे लगे होंगे और सभी एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलो यार मिलते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।